चलो ठीक, पहले एनपीवी के हिस्से में लिख, मतलब पहला मेथड हमने कौन सा पढ़ा था? पेबैक पीरियड। दूसरा मेथड लिख रहे हैं नेट प्रेजेंट वैल्यू। अब मतलब एग्जाम्पल लिखा था, अब थोड़ा सा कहानी लिख लेते, ये कहानी आपके काम नहीं आएगी। एनपीवी क्या है एक्चुअल में, कोई बताएगा? जो इतना कैलकुलेशन किया उसके हिसाब से कोई लैंग्वेज बन सकता है? उसका प्रेजेंट वैल्यू और उसमें से माइनस क्या करते हैं? Present value of cash out. ठीक है, NPV is excess of present value of cash inflow over present value of cash outflows. Formula बन सकता है PVCI minus PVCO, simple है। सेकेंड, डिसीजन कैसे लेते हो इसमें? या प्रोजेक्ट को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? दो प्रोजेक्ट हैं, दोनों में पॉजिटिव है, दोनों में से कोई एक है ना, मतलब डिपेंड करता है कि, अ, सिंगल प्रोजेक्ट है या फिर मल्टीपल प्रोजेक्ट। मल्टीपल को हम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव बोलेंगे, एक को सेलेक्ट करेंगे तो दूसरे को क्या हो जाएगा, रिजेक्शन करना पड़ेगा। तो डिपेंड करता है सिंगल प्रोजेक्ट। अगर सिंगल प्रोजेक्ट है तो एनपीवी शुड बी पॉजिटिव। अगर एनपीवी जीरो आया तो ऐसे ही पूछ लिया,
अगर सिंगल प्रोजेक्ट है तो ना आ रहा है ना।
दो है, दो में से कोई एक सेलेक्ट करना है तो एनपीवी शुड बी आया।
डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड के विषय में कुछ लिखवाने की ज़रूरत है कि ज़रूरत नहीं है, मुझे नहीं लग रहा है। पेबैक पीरियड और डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में अंतर क्या है?
अपन प्रेजेंट वैल्यू पे हाँ।
पेबैक पीरियड में क्या करते थे, जो कैश फ्लो दिया है उसी से हम निकालते थे, और डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में उसकी प्रेजेंट वैल्यू, या फिर मैं बोलूँ जो कैश फ्लो है ना उसको हम डिस्काउंटिंग करते थे। ठीक, आपने जब Capital Budgeting स्टार्ट किया था, इन्वेस्टमेंट डिसीजन, कुछ डायग्राम बनाया था, एक बार ओपन करो। आपने लिखा कि यार Capital Budgeting की कुछ मेथड्स होती हैं और मेथड्स को मैंने दो कैटेगरी में बांटा था। एक शब्द यूज किया है डिस्काउंटिंग कैश फ्लो टेक्निक्स, और एक क्या है नो, मतलब जिसमें कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकालना है। उसमें दो मेथड लिखा है, पे बैक पीरियड और एआर। उसमें कैश फ्लो को एज इट इज लेंगे, लेकिन जहाँ डिस्काउंटिंग करना, ऐसी कितनी मेथड्स है? चार। क्या एनपीवी में हम प्रेजेंट वैल्यू निकालते थे? हाँ सर। क्या डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड में? हाँ। क्या पीआई में भी करेंगे? हाँ। क्या आईआरआर में भी करेंगे? पढ़ाया नहीं है, पर आप दो कैटेगरी आपको समझ में आए। डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड के विषय में मैं कुछ लिखवा नहीं रहा हूँ क्योंकि कुछ है ही नहीं है और उसमें लिखवाने के लिए। अभी हम लोग कल जो बात कर रहे थे उसको ख़त्म करेंगे। बात क्या कर रहे थे हम लोग? कैपिटल की। अच्छा एक बात बताऊँ, कोई भी अगर हम मशीन खरीदते हैं, प्रोजेक्ट की बात छोड़ देते हैं, मशीन क्या वो ज़िंदगी भर चलती है? कभी ना कभी तो ख़त्म होगी। मान लो मैंने कोई मशीन खरीदा, उससे मैं कोई प्रोडक्ट बना रहा हूँ, इसको बेचने से जो पैसा आएगा आएगा, और जब दस साल खत्म हो जाएगी, मान लो दस साल लाइफ है, तो मशीन भी तो बेच दूँगा ना यार, उससे भी तो पैसा आएगा। तो अगर मैं कैश फ्लो को कंसीडर कर रहा हूं तो सिर्फ जो प्रोडक्ट बेच रहा हूं वो पैसा तो आएगा, साथ में मशीन को बेचने से जो पैसा आएगा उसको भी तो हमको लेना चाहिए। उसको एक नाम दिया जाता है, नाम टेक्निकल है थोड़ा सा। जो मैं प्रोडक्ट बेच के जो पैसा आता है उसको हम बोलते हैं सी एफ ए टी, है ना, या पैसा आया नेट। और मशीन को बेचने से जो आएगा उसको क्या नाम दोगे? मशीन एक समय बाद बेच दोगे, उसका नाम चाहिए मुझे। आपको क्या लगता है? स्क्रैप, रेसिडुअल वैल्यू। पर हमारे Capital Budgeting में एक शब्द यूज होता है जिसका नाम है टर्मिनल वैल्यू, कि जब प्रोजेक्ट को आप टर्मिनेट कर दोगे तो कितना पैसा आएगा। तो अब हम लिखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ टर्मिनल वैल्यू, उसका यूज होने वाला।
Concept of terminal. Sir ये आज तक जैसे आप समझाते किसी को समझ में आया है कि आज तक किसी को समझ में नहीं आया। पता नहीं आपसे ज़्यादा उम्मीद है मुझको। देखते सर एग्जाम्पल के तौर पे नाम ले सकते हो कि बिल्कुल ले सकता हूँ, खुशी, अतुल, ये सब लोग हैं जिनको समझ में नहीं आया। ठीक सर आप ओपन नाम ले रहे हो? हाँ जी ओपन नाम ले रहा हूँ, बुला लेना मेरे पास, मैं बता दूंगा उनको तो टर्मिनल वैल्यू आराम से समझना। सर इंपॉर्टेंट क्या इंपॉर्टेंट है कैपिटल गेन टैक्स, उसी में फंसते हैं, बाकी और कोई नहीं। एक एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं, देखोगे एग्जाम्पल। सर उसका कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट है कि कोई फॉर्मेट नहीं है, बस दिमाग चलाना। एग्जाम्पल, कॉस्ट ऑफ मशीन एक लाख बीस हजार, लाइफ पाँच साल, depreciation twenty percent per annum, W D V method. कितने साल चलेगी मशीन? पाँच साल। सैल्वेज, सैल्वेज या रेसिडुअल जो भी बोलना है बोल दीजिए। रुपीस फोर्टी एट थाउजेंड। ये सैल्वेज का मतलब क्या है? मतलब पाँच साल बाद मशीन कितने की बिकेगी? अनुमान लगा सकते हो क्या? ग्यारहवीं से लगा रहा है <laughs> तो कोई बात ही नहीं। उस समय टीचर से ये नहीं पूछा कि मैडम कैसे बोल सकते हो आप दस साल बाद कितने की बिकेगी, ऐसे कैसे हो सकता है? पर पता नहीं यहीं आके दिमाग चलता है, सैल्वेज पाँच साल बाद फोर्टी एट की बिकेगी। तो टैक्स, टैक्स का रेट मतलब टैक्स, कैपिटल गेन टैक्स। क्या नॉर्मल टैक्स और कैपिटल गेन टैक्स रेट अलग-अलग होता है? होता होगा, पर हमारे यहाँ नहीं होता है। एफएम में एक ही होता है, अलग-अलग दिया होगा तो बहुत अच्छी बात है। सर कितना परसेंट लिखोगे? Twenty percent. अब मेरा क्वेश्चन है कि यार मशीन बेचोगे तो कैपिटल गेन होगा, और कैपिटल गेन होगा तो कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ेगा। कैपिटल गेन टैक्स देने के बाद जब मशीन बेची जाएगी, कैपिटल गेन टैक्स के बाद जो पैसा बचेगा मेरे पास नेट, उसका नाम होता है टर्मिनल वैल्यू।
मैं एक पर्टिकुलर फॉर्मेट बना सकता हूँ कि ऐसे करना है, पर एक बार खुद दिमाग चलाओ, कैपिटल गेन निकाला जा सकता है क्या? हाँ बोलो, पाँच साल बाद मशीन कितने की बिकेगी? और इसको कुछ बोलते हैं, आपने बोला था कल सेल्स कंसिडरेशन, ये ये शब्द मैंने आपका, हाँ तो चलो हम भी sales consideration, sales consideration forty eight thousand कितने कितने साल बाद? पाँच साल बाद का बुक वैल्यू, उसमें तो आप एक्सपर्ट हो। आपका सीपीटी है ये सीए फाउंडेशन था? सीए फाउंडेशन था। ये भगवान सही हो, मुझे पूरी उम्मीद। हाँ तो सही होगा। टर्मिनल, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखेंगे यार, सेल्स कंसिडरेशन कितना आएगा? नहीं ये तो कितना आएगा, फोर्टी एट थाउजेंड। इसमें से माइनस क्या करते हैं, बुक वैल्यू भी बोलते हैं कुछ लोग, डब्ल्यू डी बी भी बोलते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम बुक वैल्यू कितना थ्री नाइन निकाला कैसे, ये आया कैसे पहले मुझे बताना यार, कैलकुलेटर में आपसे सीखना चाहता हूँ मैं। अच्छा एक लाख बीस हज़ार minus twenty percent minus twenty percent, हाँ ठीक है ये भी चलता है भाई, पक्का ना यार मैं देख लूँ। पॉइंट एट इंटू एक लाख बीस हज़ार, एक दो तीन चार पाँच, three nine three two two, ठीक है चलेगा। मैंने कैसे निकाला?
पॉइंट
हाँ मुझे मालूम है यार बीस परसेंट निकलेगा तो अस्सी परसेंट ही तो बचेगा। तो मैंने कैलकुलेटर में सबसे पहले क्या लिखा, पॉइंट एट इंटू एक लाख बीस हजार, और कितने बार इक्वल टू पाँच बार, एक दो तीन चार पाँच, थ्री नाइन थ्री। दिक्कत क्या है, मोर बहुत सारा सीख लिया है ना, तो जब डेप्रिसिएशन निकालना है तो टर्मिनल वैल्यू निकाल लोगे, बुक वैल्यू निकालोगे। जब बुक वैल्यू कैलकुलेटर में ध्यान से करना कि कब डेप्रिसिएशन के लिए क्या किया जाता है। अब ये तो वक्त आने पे पता लगेगा, अभी तो हम निकाल लेते हैं। ये जो आएगा इसका नाम बोलो, कैपिटल गेन।
Nine eight.
कैपिटल गेन कितना है बेटे? एट सिक्स, ठीक। इसमें क्या लगेगा? टैक्स, टैक्स का रेट कितना है? बीस percent, one seven One seven three.
seven.
तो अब क्या लिखने वाले हैं हम? टर्मिनल। यहाँ नाइन्टी परसेंट बच्चे गलती करते रहे होंगे, लेकिन आप इतने समझदार हो। आंसर बोलो। हाँ एक सेकंड रुका। फिफ्टी फोर, फोर्टी सिक्स। अरे यार क्या बात कर रहे हो, आपको लग रहा है इतना आएगा? Forty six, forty two,
नहीं six nine four three कुछ
six nine. Simple सा कॉन्सेप्ट यार,
पाँच मिनट से सोच
इसमें सोचना क्या है। Four six two six four final answer. ठीक, हाँ मैं जानता हूँ ना, आपने यही बोला था भाई। मैं इसमें से माइनस मत कर देना। मेरा जो टारगेट है वो टारगेट क्या है? मशीन बेचा, जैसे ही मशीन बेचा तो मैं खुश हूँ। कितना पैसा आया मेरे जेब में? बहुत खुश था। फोर्टी एट टैक्स वाला आ गया, बोले टैक्स, मैंने कहा दे रहा हूँ दे रहा हूँ। फोर्टी एट में से वन सेवन थ्री सिक्स दे दिया तो बचा कितना? फोर। बच्चे क्या गलती कर रहे होगे? हाँ सर हम समझदार हो गए। तो सर कुछ करो, लिखो ना यहाँ, इसको वन ले लूँ और इसको टू ले लूँ और वन माइनस टू कर लेते हैं। ठीक है सर, आगे से टारगेट क्या है? अब आने वाले दस पंद्रह मिनट मैं गलती करवाऊंगा, आप उससे बचने की कोशिश, ठीक, और वही एग्जाम्पल करवाऊंगा जो आप आगे करने वाले हो बुक्स में। आपके अकाउंटिंग में भी तो एमसीक्यूज आ गया होगा ना, पहले नहीं था, हो गया? गुड। अगला एग्जाम्पल याद रखना, सोच समझ के करना बच्चों। एग्जाम्पल।
कॉस्ट एक लाख दस हज़ार। लाइफ असल के अलावा सर्विस तो देना पड़ेगा। सर्विस कितना लिखूं बोलो? अब जो बोलते वो फिर टैक्स भी लिखिए, टैक्स थर्टी परसेंट और सर डेप्रिसिएशन का मेथड एस एल एम और, और टर्मिनल वैल्यू क्वेश्चन मार्क। बचपन में मैडम ने ऐसा बताया था कि एस एल एम मेथड में मशीन की बुक वैल्यू लास्ट में जीरो हो जाती है। नहीं ऐसी पूछा हूँ, बाकी आप जैसे करना करो, कोई दिक्कत नहीं, ऐसी पूछ रहा था, टाइम पास कर। मैं तो ऐसे ही टाइम पास कर रहा था, आप करो अपना काम। सिंपल सी बात। नहीं आप कीजिए ना, आप कीजिए, आप कैसी बात कर रहे हैं। हिम्मत दिखाओ, हिम्मत। लिखो सबसे पहले सेल्स कंसिडरेशन दस हजार। सेल्स दस हजार, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? फिफ्टी परसेंट तो मैंने कर दिया, इसके आगे माइनस क्या लिखेंगे? और आप अच्छे से इतनी पढ़ाई बेकार हो जाएगी बचपन से जो पढ़ते आ रहे हो। बुक वैल्यू बोलो कितना? एस एल एम मेथड है। बुक वैल्यू कितना? यार ये बुक वैल्यू निकालते कैसे, छोड़ो ना, सबसे पहले बुक वैल्यू निकालते कैसे? सर पाँच साल का डेप्रिसिएशन माइनस कर देते हैं और जो बचता है वो बुक वैल्यू बचता है। तो बुक वैल्यू कितना बचेगा? सिंपल है ना यार, कौन स-, चलो यार समझा देता हूँ। नहीं नहीं मुझे मेरा काम है कि मैं समझाऊंगा। यहाँ कितना है मशीन का कॉस्ट, हर साल डेप्रिसिएशन कितना लगेगा? बचपन में ना मैडम ऐसा पढ़ाती थी, cost minus salvage value divided by life. अच्छा।
नहीं तो मैं, मुझे, मुझे तो पता ही था, मैं वही तो क्वेश्चन।
बीस होगा।
आईसीएआई इतना इंटेलिजेंट है यार, विश्वास नहीं करोगे, वो क्वेश्चन ना उसको मालूम है बच्चों ने यही किया होगा, वो ऐसे ही छाप देता क्वेश्चन, अब करो, और यही गलती होती है। बुक वैल्यू कितना बचेगा? दस, कोई शक की बात है ही नहीं। हर साल बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, एक लाख रुपए डेप्रिसिएशन, तो लास्ट में तो दस हजार बचेगा ही बचेगा। ओके, तो बताओ कैपिटल गेन कितना? जीरो, तो टैक्स कितना? तो टर्मिनल वैल्यू भी कितना? दस हजार। तो फिर वो तो नंबर भी क्या? लिख लो, लिख लो, लिख लो का। तो क्या हम ऐसा कॉन्सेप्ट एक लाइन में बात खत्म कर सकते हैं सर? डब्ल्यू डी बी अगर मेथड है तो टर्मिनल वैल्यू कुछ और आ सकता है, कैपिटल गेन टैक्स वगैरह, पर अगर एस एल एम मेथड है तो जो सेल्वेज है वही टर्मिनल वैल्यू आएगा। क्या ये मैं स्टेटमेंट लिख सकता हूँ? ओके, तो फिर ये कहानी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ऐसा है तो जो सेल्वेज होगा वही क्या होगा? टर्मिनल वैल्यू। ठीक है, अगला एग्जाम कॉस्ट दो लाख पच्चीस हज़ार, लाइफ पाँच साल, सेल्वेज पच्चीस हज़ार, डेप्रिसिएशन ट्वेंटी परसेंट पर एनम और टर्मिनल क्वेश्चन मार्क। अगर ट्वेंटी परसेंट पर एनम लिखा है और कुछ लिखा नहीं है तो कौन सा डब्ल्यू डी बी पक्का है ना ये? पर अगर लिख दिया है तो लिख दिया है, फिर तो कोई बात ही नहीं। और अभी हमने सीखा है अगर एस एल एम मेथड है तो पता नहीं, निकाल लो, निकाल लो, निकाल लो।
हम्म।
हाँ, एस एल एम लिख दिया है मैंने, तो एस एल एम से ना सेल्स कंसिडरेशन बताऊं आपको पच्चीस हज़ार। चलो मेन काम तो कर दिया।
है ना। अच्छा टैक्स नहीं है सर, ये लो भाई टैक्स नहीं है तो मैंने लिख दिया थर्टी परसेंट। अगर क्वेश्चन में नहीं लिखा रहेगा तो आप तीस मत लिख देना, छोड़ देना भाई, छोड़ देना, है ना। <laughs> ये तो एग्जाम्पल है। सेल्स कंसिडरेशन कितना है? पच्चीस हजार। तो बताओ बुक वैल्यू कितना? जीरो, पक्का ना? ये भी तो एस एल एम मेथड था, है ना। हाँ हाँ, तो यहाँ बुक वैल्यू कितना आएगा? जीरो ही आएगा। तो बोलो कैपिटल गेन कितने का हुआ? पच्चीस हजार। तो टैक्स कितना? Thirty percent, seventy five hundred. Terminal value सत्रह हजार पाँच सौ। तो जो पिछला स्टेटमेंट में बोलने वाला था क्या वो गलत हो जाएगा? हाँ। निकालना भाई निकालना, हर एक एक लाइन बोलने से काम नहीं चलेगा, खेल ही खत्म हो जाएगा। और ये गलत तो फिर क्या एनपीवी और क्या खत्म, खेल खत्म हो चुका है। सत्रह पाँच सौ कैसे आया? पच्चीस हजार माइनस पच्चीस हजार माइनस वो पच्चीस माइनस है ना, ये बात भी ध्यान रखना। अच्छा वही पच्चीस बोल रहे थे क्या सर? वन टू लिख दो ना यार, हम खुद कंफ्यूज हो जाएंगे। और एग्जाम्पल लूँ, अगर सबका आंसर एक साथ सही आया तो फिर एग्जाम्पल आगे बढ़ जाएंगे हम। क्या लगता है आप लोगों को? चलो देखो, हाँ डिस्कस कर लेना, इतना छोटा सा रूम है, जितना भी हल्के बोलोगे मुझे सुनाई दे देगा। कॉस्ट लाख।
Salvage depreciation 20% per annum, WDV, tax 30%, life 5 साल और टर्मिनल वैल्यू क्वेश्चन मार्क। 20,000 ठीक। बुक वैल्यू तो ये कैपिटल लॉस हुआ कि भाई कैपिटल गेन माइनस में है, मतलब कैपिटल लॉस ही। तो बताओ कितना आ गया। अब क्या होगा, मशीन थी जिसकी बुक वैल्यू थी 32,000, हाँ हाँ मतलब <laughs> समझ गए हो तो यार 20,000 में बेच दिया आपने, तो आपको तो लॉस हो गया। जब मुझे गेन हो रहा था तो इनकम टैक्स वाला इनकम टैक्स मुझसे ले जाता था, अब तो लॉस हुआ तो क्या होगा,
तो नहीं
मतलब देखकर जाएगा।
<laughs>
टैक्स सेविंग्स कैसे होगा जरा समझाओगे?
नहीं दे रहे ना। हमारी बुक।
और अब नहीं।
बच कैसे रहा है जरा समझाओगे?
बच अब नहीं रहा।
कॉन्सेप्चुअल बात करूँ तो कॉन्सेप्चुअल बात ऐसी है कि हम हमेशा ये एज्यूम करेंगे कि हमारे पास ऐसी एक मशीन नहीं है, ऐसी बहुत सारी मशीन, कहीं ना कहीं तो कैपिटल गेन होता होगा। और शायद आपने पढ़ा होगा कि कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस को आपस में सेट ऑफ कर सकते हैं। और सर मान लो कोई भी एक मशीन ले लेते हैं जिस पे मेरा मन से कुछ भी लिख रहा हूँ, दो लाख रुपए का कैपिटल गेन हो रहा था, अगर ये लॉस की बात ना करूँ तो दो लाख पे मुझे कितना परसेंट देना था, तीस परसेंट, तो उस हिसाब से मेरा टैक्स कितना लग रहा था, साठ हजार। पर अब मेरा लॉस हुआ, खुशी की दुख, खुशी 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 कैसी कि हे भगवान, अब इनकम टैक्स वाले को कहते आ जा, दो लाख रुपए का गेन हो रहा, बोलते टैक्स दो। मैंने कहा रुक जाओ रुक जाओ, मेरा लॉस भी तो हुआ है, और लॉस को मैं यहाँ सेट ऑफ कर सकता हूँ, तो अब मेरा जो बचेगा वो कितना बचेगा, net capital gain one eight seven two three two, और इस पे अब कितना परसेंट देना पड़ेगा, thirty percent, five six one seven zero ले लेते हैं, वन सेवन। तो क्या मैं पैसे बचा लिया, कितना, थ्री एट थ्री जीरो। तो ये तो फायदा टैक्स सेविंग्स, तो मुझे यहाँ क्या लिखना पड़ेगा, थ्री एट थ्री जीरो। ये कहाँ से आया, इधर से नहीं, इसका, इसका तीस परसेंट, सीधी सी बात है। ये कहानी हमको बतानी नहीं होती है, तो मैं बता रहा हूँ आपको क्या एक्चुअली ये बहुत बारीकी से समझना जरूरी, हर कोई नहीं समझा पाएगा क्योंकि आगे ब्लॉक ऑफ एसेट वाला आएगा कौन से, उसमें क्या होता है ब्लॉक ऑफ एसेट पता है सर, उस ब्लॉक में सारी मशीनरी होती थी, वो वहाँ जब आएगा ना तब मैं बात करूँगा, पढ़ लेना अच्छे से इनकम टैक्स, ठीक है ठीक है सर। तो इसको क्या नाम दूं, टैक्स माइनस में कितना परसेंट, तीस परसेंट। तो बताओ टर्मिनल वैल्यू कितना है, ट्वेंटी थ्री एट थ्री। कैसे आया पता है ना, ये वन और ये टू, तो one minus minus two, minus minus plus हो गया। अगर हम मैथ्स में बहुत अच्छे से जा भी नहीं रहे हैं ना, तो यार बीस हज़ार तो ये मिल रहा है और ये पैसा भी तो बच रहा है हमारा, तो उस हिसाब से ट्वेंटी थ्री कॉमन सेंस लगाकर।
ठीक है, एक एग्जांपल और ले रहा हूँ जो आईसीएआई ने दे दिया था बच्चों की बैंड बज, तो मैं आपसे उम्मीद कर रहा हूँ कि वो उसमें मतलब मैं <laughs> और बाद में फिर पेपर के सर यार इसमें तो यार हमने तो कुछ और ही किया है, वो मैं सुनना चाहता हूँ कि आप क्या करने वाले हो। देख लिया, चलो भाई ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट हर एग्जाम्पल का आंसर मैंने ही दिया है, ठीक है। आप, आप ये मत बोलना कि ये आपने दिया, आप यहाँ जाके रुक गए थे। अच्छा ठीक है, अभी देख ले एग्जाम्पल ऐसा है तो ठीक है। अब मैं साथ, हाँ मैं साथ ही नहीं देने वाला हूँ फाइनल आंसर के बाद। <laughs>
हाँ सर ये ये एमसीक्यू।
अच्छा पूरा पेपर एमसीक्यूज हो गया है क्या? कॉस्ट, तो मैं वो बचे हुए की बात कर रहा हूँ। कॉस्ट एक लाख अस्सी हजार और सर लाइफ पाँच ही साल रखते हैं। सर डेप्रिसिएशन का रेट ट्वेंटी फाइव परसेंट लेते हैं, ठीक है। और सर टैक्स रेट भी बता दीजिए थर्टी परसेंट। और क्या करना है, टर्मिनल वैल्यू क्वेश्चन मार्क। अगर सेल्वेज नहीं दिया तो क्या करोगे? हाँ पूछो, अगर सेल्वेज नहीं दिया है तो जीरो मान के चलेंगे, हाँ बिल्कुल, पर फिर भी गलत बात है सर, दीजिए, ऐसे थोड़ी ना होता है।
ज़ीरो मान
ये लो सेल्वेज जीरो, अब कर लो। हाँ आप ही ने सलाह दिया था जीरो की, मैं तो लिखने वाला था यहाँ कुछ। <laughs> सेल्वेज जीरो है, कर लो क्वेश्चन। हाँ सेल्स कंसिडरेशन में जीरो बता सकता हूँ, ठीक है, उसके, उसके आगे आप करो। हाँ तो लॉस हुआ भाई, हाँ पूरा बचेगा, बिल्कुल सही बोले, बिल्कुल सही बोले। पहला आंसर आया मेरे पास, कॉन्फिडेंस से बोलना है ना, one one two eight one four, ठीक है। <clears throat> आ, आपका कहना ये गलत है,
वन टू नहीं।
भाई सेल्स कंसिडरेशन कितना बोलो? ज़ीरो। माइनस क्या लिखेंगे? बुक वैल्यू बोलो कितना? Four two seven one five. पूरा की पूरा हमारा क्या हो जाएगा? कैपिटल लॉस। और कैपिटल लॉस पे जितना है सबकी सब टैक्स सेविंग्स है, और टैक्स सेविंग्स इतना ही आएगा one two eight one four, that's it. हाँ लेकिन ना पिछले बैच में बच्चे ना थोड़ा ये बोल रहे थे सर मशीन बेच नहीं रहे हैं यार, मान लो मशीन तो फिर काहे का कैपिटल लॉस, ऐसा आता है, पर मशीन बेचो ना बेचो लॉस तो हुआ ना यार। आ, सर जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था उसमें क्या खेल खेला था इंस्टीट्यूट, सेल्वेज नहीं दिया था, तो सेल्वेज नहीं दिया था तो बच्चों ने लिया भी नहीं, जब दिया नहीं तो लिए ले क्यों, और फिर जीरो। तो बस सावधानी से काम करना, सेल्वेज नहीं भी दिया है और डेप्रिसिएशन जो है twenty five percent W D V method है तो फिर तो कुछ होगा। एस एल एम होता तो यहाँ जीरो ही आ जाता। सर हर बार हम निकाल कर देखेंगे, हम अपना दिमाग नहीं चलाते, हर बार निकाल कर देखेंगे। ओके बस इतना ही था। अब एक मेथड और पढ़ाता हूँ, फिर एक एग्जांपल बनाते हैं अच्छा जिसमें सारी चीज़ें कवर हो जाए। तो अगर हमने कहा कि अभी तक हमने टोटल मिलाकर तीन ही मेथड डिस्कस किया, pay back period, discounting pay back period, ठीक है। सर एक और क्वेश्चन आया था, सर टर्मिनल वैल्यू को हम टीवी लिख सकते हैं क्या? नहीं लिख सकते, पूरा लिखना, मैं सीए बन चुका हूँ, ठीक है, आप देख लो, तो पूरा लिखना उसको समझ में नहीं आएगा। अब एक और मेथड है जिसका नाम है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, वो भी लिख लेते हैं, वो पहले लिखवा देता हूँ एग्जाम्पल के। तीसरी मेथड हमने स्किप कर दिया है डिस्काउंटिंग पे, उसमें लिखने वाली कुछ बात नहीं थी। चौथी मेथड, बस Capital Budgeting खत्म, इतना सा। असल बात ना, बहुत डरते हैं इस चैप्टर के नाम से बच्चे, बहुत ज़्यादा डरते, वो डर मैं ख़त्म कर दूं पहले। पीआई प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, मैंने तो पहले ही कहा कितना भी स्लो बोलोगे मुझे सुनाई देगा। <laughs> और इस बोर्ड की खासियत क्या है मालूम है? यहाँ, यहाँ आके खड़े होगे ना तो इधर पीछे के पूरे बच्चे दिखते क्या हो रहा है क्या नहीं। <laughs> यहाँ आके खड़े <laughs> अच्छा एक बात बताऊं, दो प्रोजेक्ट है, एनपीवी कैसे निकालते हैं? पीवीसीआई माइनस पीवी। अगर दो प्रोजेक्ट है और दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करना है तो कौन सा वाला एनपीवी के हिसाब से कौन सा वाला सेलेक्ट करें? हायर। सबसे अच्छी मेथड कौन सी मानी जाएगी? अ, अगर मैं कहूँ हमारे पास कौन कौन सी मेथड है, एक, एक पढ़ा हमने पे बैक पीरियड, एक पढ़ा डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड और एक पढ़ा एनपीवी। सबसे अच्छी मेथड कौन सी है? एनपीवी। पे बैक पीरियड में ऐसी क्या समस्या थी? वो भी तो ठीक था, कुछ था, अब वो क्या था जरा मैं बताना, अब बताना मुझे, लिखना नहीं है, लिखना नहीं है, सुनना है, सोच समझ के बताना है ना। पे बैक पीरियड के हिसाब से बताना। ए और बी दो प्रोजेक्ट है, इसमें कितना पैसा लग रहा है? एक लाख, और इसमें भी मान लो एक लाख रुपए, ठीक है। और टोटल दोनों प्रोजेक्ट कितने साल का है? पाँच साल। पे बैक पीरियड के हिसाब से कौन सा वाला प्रोजेक्ट करेंगे जिसमें पैसा जल्दी रिकवर हो जाए?
लोअर हो।
इसमें पहले साल आया पचास हजार आएगा, अनुमान था, फिर आएगा पचास हजार। सर फिर कितना आएगा? फिर आएगा बीस हजार, फिर आएगा दस हजार और फिर आएगा दो हजार। बताओ इसका पे बैक पीरियड कितना है? दो साल। अच्छा ये वाली मशीन की बात करो, पहले आएगा बीस हजार, फिर आएगा बीस हजार और फिर आएगा साठ हजार। और फिर यार हमारी लॉटरी लगने वाली है, हमको मालूम है इलेक्शन के बाद हमारा गवर्नमेंट आएगी और जबरदस्त कमाएगी। बोलो इसमें कितने साल में रिकवर? इसमें कौन सा करे? दिल क्या बोल रहा है?
ए।
दिल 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 दिल।
दिल ए बोल रहा है पर
हाँ नहीं नहीं, पे बैक पीरियड के हिसाब से सोचो। ए ए ए। पर यार बी को थोड़ा ध्यान से देखो सर, इसी में खूब कमाएंगे लेकिन लास्ट में तो बर्बादी है। इधर देखो सर, शुरू में स्लो चलेगा पर जब हमारा अनुमान है कि आने वाले दो साल में हम फ्लो बना लेंगे, तो इस हिसाब से कमाई किसमें ज्यादा दिख रही है? बी। दिल क्या बोल रहा है? बी। पर पे बैक पीरियड पढ़ा है, वो क्या बोल रहा है? ए। तो पे बैक पीरियड के बाद साथ समस्या क्या है मालूम है? वो एक बार पैसा आ गया ना, उसके बाद के कैश फ्लो को उड़ा देता है। जबकि एनपीवी में ऐसा नहीं होता था। एनपीवी में क्या होता था? पूरा। तो कौन सा मेथड अच्छा है? एनपीवी। एनपीवी में अगर दो प्रोजेक्ट है तो कौन सा करेंगे जिसमें एनपीवी हायर होगा? सपोज अभी भी मत लिखना, ए और बी, पीवीसीआई दे दिया मैंने, पीवीसीआई मतलब समझ रहे हो क्या है? जो फ्यूचर में कैश फ्लो आएगा उसका का प्रेजेंट वैल्यू। सर कितना आएगा? तो मैं कह रहा हूं इसमें आएगा बारह लाख और इसमें आएगा दो लाख।
और आ जाएगा पीवीसीओ। पीवीसीओ मतलब पैसा जितना जाएगा, क्योंकि प्रोजेक्ट महँगा है, इसमें पैसा ज्यादा आ रहा तो पैसा ज्यादा लगेगा भी, तो इसमें कितना लग रहा है दस, आ कितना रहा है बारह, एनपीवी निकाल सकते हो क्या, दो लाख, और इसमें एक लाख रुपए लगेगा, तो इसका एनपीवी कितना आ गया एक लाख। अब आराम से सोचना, ये क्या निकला आपका एनपीवी। अब सोचो बेटे थोड़ा सा, एनपीवी के हिसाब से दिल क्या बोल, एनपीवी के हिसाब से ए, और थोड़ा सोचो पैसा कितना लगा रहे हो, दस लगा के कितना आएगा बारह, कितना लगा रहे एक लगा के कितना दो, डबल, कौन सा अच्छा एनपीवी के हिसाब से ए, पर क्या एनपीवी गलत है क्या?
अभी तो दस लगा बारह
हाँ मतलब टाइम्स में बता सकते हो क्या?
हाँ तो एक लगा के दो आ रहा है।
वन पॉइंट टू टाइम्स, एक रुपया लगा के एक रुपया बीस पैसा कमा रहे हैं, और यहाँ
एक लगा के दो रुपए का।
क्या अच्छा डबल, डबल कमा कर रहे हो ना यार। हम्म बी जो बोल रहे हैं ना डबल कैसे निकाले, टू कैसे निकाले, मतलब two lakh divided by one lakh two, इस टू का नाम है प्रॉफिटेबिलिटी, इसी का नाम है पीआई। और PI PVCI divided by PVCO, खत्म। कौन सा प्रोजेक्ट करेंगे जिसका पीआई ज्यादा कि जिसका पीआई कम? ज्यादा। एनपीवी में भी समस्या है, तो फिर नया मेथड कौन सा है पीआई। सर पीआई में भी प्रॉब्लम आएगी कि आएगी, तो नया मेथड आईआरआर, ठीक है। तो सब में कौन सा, कौन से मेथड से एक्यूरेट एनपीवी निकाल, सॉरी एक्यूरेट डिसीजन ले सकते हो। गुडविल पढ़े हो? गुडविल एक होता था super profit method, average capitalisation, कुछ कुछ था यार, अजीब अजीब सी नाम था। मुझे बस इतना बताओ किस मेथड से गुडविल एक्यूरेट निकलता है? नहीं, कैपिटलाइजेशन से भी, सुपर प्रॉफिट से भी। किस, एक बात और बताऊँगा, नहीं नहीं बताऊँगा तो फिर आप टेंशन में। सुनो, किस मेथड से गुडविल एक्यूरेट निकल?
एक्यूरेट मैंने
किसी से नहीं, इसलिए तो चार पढ़ रहा है, तो एक ही क्यों पढ़ रहा है? तो यहाँ भी यही बात, किसी से भी नहीं निकलता। तो यहाँ किस मेथड से सर डिसीजन एक्यूरेट होता है? किसी से भी नहीं। हर एक मेथड की अपनी एक कमियाँ हैं। तो सर एक्यूरेट अगर हमको सीखना है तो फाइनल में आइए, ठीक है। तो फाइनल में बात करेंगे। अभी हम पीआई लिख ले एक बार।
इसमें कुछ एग्जाम्पल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पॉइंट नंबर वन लिखवा रहा हूँ, कोई बताएगा पीआई का फॉर्मूला? देखो नोट्स बनना चाहिए, पर नोट्स इतना भी ज़बरदस्त नहीं बनना चाहिए कि लास्ट में पढ़ ही नहीं पाओगे। मैं आपकी दो तीन रजिस्टर भर सकता हूँ ये सब लिखवा लिखवा के, पर लिखा वाला काम नहीं आने वाला आपको, ठीक। PVCI divided by PVCO, ये फॉर्मूला याद हो जाएगा। डिसीजन कैसे दोगे? सोच लो। सिंगल प्रोजेक्ट, सिंगल प्रोजेक्ट में हम प्रोजेक्ट को कैसे एक्सेप्ट करेंगे, ध्यान से समझ। नीचे क्या आता है, कितना लगा रहे हैं, ऊपर क्या आएगा, कितना आ रहा है। जितना लगा रहा है उससे ज़्यादा कब आएगा, जब पीआई वन से ज़्यादा हो कि वन से कम हो? ज़्यादा। अगर पीआई वन से ज़्यादा तो पक्का पक्का, तो PI should be more than one या ग्रेटर देन वन। ये सब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछेगा भाई। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव आया, ठीक। अच्छा एक बात पूछ, एक बात सोचो, अब गहराई से सोचना पड़ेगा। पीआई अगर वन से ज़्यादा आएगा मतलब एनपीवी पॉजिटिव आएगा। चलो बड़ी काम की चीज़। पीआई अगर वन से ज़्यादा आएगा इसका मतलब पीवीसीआई ज़्यादा आएगा, है ना? तो इसका मतलब एनपीवी पॉजिटिव आएगा, है ना? तो सवाल ये है कि अगर एनपीवी से डिसीजन आता है एक्सेप्ट, तो पीआई से भी एक्सेप्ट ही आएगा। नहीं, नहीं, मैं कुछ कर, कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं जो स्टेटमेंट बोल रहा हूँ वो इम्पोर्टेंट है। पीआई यार देखो, पीआई वन से ज्यादा कब आएगा सर? जब ये ज्यादा आएगा। अब जब ये ज्यादा आएगा तो एनपीवी भी तो ज्यादा आएगा, पॉजिटिव आएगा, और एनपीवी पॉजिटिव आ रहा तो एक्सेप्ट, तो पीआई के हिसाब से भी क्या आएगा? एक्सेप्ट, क्योंकि पीआई तो वन से ज्यादा आएगा। तो क्या दोनों से डिसीजन एक ही आता है?
जनरली एक नया
नहीं नहीं नहीं, कोई एग्जाम्पल नहीं है, पर सोचो यार, लेकिन सर पिछले क्वेश्चन में तो एनपीवी के हिसाब से अलग आया था और पीआई के हिसाब से अलग आया था, एनपीवी के हिसाब से कुछ और प्रोजेक्ट आया था और पीआई के हिसाब से कुछ और आ रहा था।
हाँ।
और इस एग्जाम्पल के अगर इसको बारीकियों से देखो तो सर जितना लगा रहा है ना उससे ज्यादा आएगा, मतलब एनपीवी ज्यादा।
पर कितना ज्यादा है
हाँ बिल्कुल, वन से ज्यादा आएगा तो एक्सेप्ट करेंगे ना।
तो अगर पीआई
अगर वन से ज्यादा आएगा तो क्या एनपीवी पॉजिटिव आएगा? चाहे वो एक रुपया भी पॉजिटिव है तो भी तो एक्सेप्ट करेंगे।
कल का है तो।
हाँ, अगर सिंगल ही प्रोजेक्ट है तो चाहे एनपीवी ले लो चाहे पीआई ले लो, आंसर दोनों का एक ही आएगा, एक्सेप्ट या रिजेक्ट। पर अगर दो प्रोजेक्ट है तो हो सकता है कि एनपीवी से अलग आ जाए और पीआई से अलग आ जाए। सर सुनो ना, इतना गहराई से नहीं समझना है हमको, हमको बात समझ बेटे ये सब आता है इसलिए मैं गहराई से समझ। ओके, तो टोटल कितनी मेथड हो गई हमारी? चार। एक एग्जाम्पल करते हैं, उसमें पाँच मेथड से सॉल्व करते हैं। सर कौन सा नहीं पढ़ाया अभी? एआरआर और आईआरआर। पहले एआरआर खत्म करते हैं, तो टोटल कितनी मेथड हो जाएगी? पाँच। फिर आईआरआर के लिए सेपरेट डिस्कस करेंगे। तो एक ही मैथ, एक ही एग्जाम्पल करते हैं जिसमें पाँचों मेथड आ जाए और वो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल रहेगा आपके लिए, ठीक है। उसी को रिवीजन करना लास्ट में, दैट्स इट। चलो देखते हैं कि क्या पढ़ा अभी तक। एग्जाम्पल नहीं, ये एग्जाम्पल के साथ साथ पढ़ा दूँगा, ठीक है। एआरआर का फुल फॉर्म क्या था? एनुअल एवरेज अकाउंटिंग, ठीक है, अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न भी नाम है उसका, ठीक। अकाउंटिंग समझते हो ना आप? हाँ, अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न। और मुझे ऐसा लगता है कि अकाउंटिंग में आप एक्सपर्ट हो, सीए लोग तो हो गए, तो आप समझ ही गए ना कि हमारी अब बहस होगी थोड़ी देर बाद। अभी पहले लिख तो ले example cost of machine. Sir cost of machine ले लेते हैं पाँच लाख। सर लाइफ ज़्यादा नहीं लेता, पाँच साल ही ले लेता। इसके अलावा सर, इसके अलावा सैल्वेज भी दे ही दीजिए सर, ताकि हम टर्मिनल वैल्यू भी ला दे बीच में। हाँ टर्मिनल वैल्यू भी आएगा अब, है ना सर। टर्मिनल वैल्यू के लिए ये साठ हज़ार रुपये ले, थोड़ा सा हमारा पॉजिटिव। सर इसके अलावा टैक्स रेट भी दे दीजिए थर्टी परसेंट। सर इसके अलावा सेल्स भी दे दूं क्या?
सर मतलब अभी तक आप सी एफ बी टी देते थे? हाँ मैं सोचा थोड़ा ऊपर से करते काम। तो पहले साल सेल्स हुआ है चार लाख, नहीं सॉरी, पहले साल का नेगेटिव आएगा तो और मजा आएगा। हाँ बेटे जब कर रहा है मुश्किल है अभी खत्म कर ले। पाँच लाख का ट्वेंटी परसेंट डेप्रिसिएशन बताना एक बार। तो सेल्स ले लेते हैं फर्स्ट ईयर का एक लाख बीस हज़ार, फिर सर आ गया सेल्स चार लाख, फिर आ गया तीन लाख पचास हज़ार, फिर सर सेल्स कितना है छः लाख, और फिर सेल्स आ गया पाँच लाख चालीस हज़ार। और सेल्स दिया तो वेरिएबल कॉस्ट भी होना चाहिए, और वेरिएबल कॉस्ट ले लेते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट। वेरिएबल कॉस्ट समझते हो ना, सेल्स में से माइनस कर। Variable cost twenty five five percent किसका, सेल्स का। सर फिक्स कॉस्ट भी दे दो, और फिक्स कॉस्ट ले लेते हैं हम लोग फिफ्टीन थाउजेंड। क्या फिक्स कॉस्ट अलग अलग हो सकता है हर साल का? हो सकता है, अगर दिया है तो हो सकता है, दिया नहीं है मैंने तो एक जैसा है पर एनम। सर इसके अलावा और क्या देना चाहते हो? कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो लगेगा ना यार, टेन परसेंट पर एनम, और कुछ नहीं बचा है, ये सब हो गए। और ये ट्वेंटी परसेंट कौन सा मेथड है? डब्ल्यू डी वी। अब सब हो चुका है और हमें करना है कैलकुलेट, लिख देता हूँ बोल। पे बैक पीरियड, पे बैक पीरियड के बाद क्या करना चाहते हो सर? डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करना चाहते हो सर? उसके बाद एनपीवी निकाल लेते हैं, ठीक है सर। उसके बाद पीआई भी निकाल लेते हैं, ठीक है सर। उसके बाद एआरआर आप समझाओगे, बिल्कुल सही। अब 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 लेकिन इन सब की सबसे पहले आपको सीएफएटी निकालना ही पड़ेगा और टर्मिनल वैल्यू निकालना पड़ेगा, दो चीज के। हाँ पेबैक पीरियड में नहीं लगेगा, पर पेबैक पीरियड में सीएफएटी तो लगेगा, सीएफएटी तो लगना है ना यार।
हाँ हाँ।
चलो भगवान का नाम लेते हैं, काम स्टार्ट करते हैं। छोटी सी गलती मतलब खेल खत्म है ना। उस एक बार मिलाते हुए चलना, पता लगा कुछ और सीएफएटी निकाल लिया और पूरा पांचों मेथड से कर दिया।
ओके सर, पाँच साल। नहीं, मैं निकाल नहीं रहा हूँ, मैं अपना काम कर रहा हूँ, आप यहाँ नहीं देखोगे, ठीक है। अब देखते कौन पहले बनाता, मैं या आप। और मैं जानबूझ के यहाँ गलत लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि जो कॉपी कर रहा है उसका खेल खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से करना। वेरिएबल कॉस्ट 25% ठीक है, चेंज करूँ इसको? जान ले लोगे अब चेंज। 25% ठीक।
तो एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ था, कोई सुन नहीं रहा, तो आपको क्या लग रहा है कि आप सही कर रहे हो? चलो सुन लो। एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था सेम, बच्चों ने अपने अपने हिसाब से किया, फिर पेपर लेकर मुझे पास आए, बहस हो रही थी, बहस ही हो रही थी, सर सुनो फिक्स कॉस्ट में तो डेप्रिसिएशन जुड़ा होता है, फिक्स कॉस्ट मतलब, तो फिर डेप्रिसिएशन अलग से क्यों माइनस करें, ऐसा कहाँ लिखा है?
मान के चलते
अरे भाई ऐसे कैसे मान लोगे, लिखा रहेगा, लिखा रहेगा, ठीक है मैं लिख देता हूँ एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन, ठीक है, हाँ अब ठीक है। अगर मैं डेप्रिसिएशन में फिगर बढ़ा देता ना तो मैं कटवा सकता था, आप इसको मैं कुछ और लिख देता ना तो खेल करता मैं, ठीक है, एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन। तो बस ये सब सारी चीजें याद रखना मैं जो बोल रहा हूँ। सर इसका नाम बोलो। हाँ पर बोला नहीं, बोलना चाहिए। <laughs> अगर इंटरेस्ट भी होता तो, तो माइनस नहीं होता, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक। <laughs> माइनस क्या करोगे डेप्रिसिएशन?
तो सर ये जो आएगा ये आएगा प्रॉफिट टैक्स। टैक्स का रेट कितना है?
पहला कितना आ रहा? सिक्सटी सेवन, दो लाख तेईस हज़ार पाँच सौ। ठीक है, three one nine eight six zero two eight five. ठीक है, ये गलत है क्या? ये वाला one nine two four five.
Two four five zero.
<laughs> ये भगवान, एक घंटे से ज़्यादा निकल गया। हाँ जी, ये सब सही है ना, ये वाला? अच्छा, आप चाहो तो आप सीधा सी एफ बी टी में से टैक्स माइनस करके सी एफ ए टी निकाल सकते हैं। पैट निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर मैं ए आर नहीं पूछता तो। अभी आएगा अभी, ठीक है। अगर मैंने पैट निकाला हूँ तो कुछ ना कुछ तो होगा, पर, पर अभी रुक जाए। अब दूसरा काम है कि आप निकालिए टर्मिनल वैल्यू। हाँ हाँ, नेगेटिव टोटल टर्मिनल। तो ये वर्किंग नोट नंबर वन था हमारा, है ना सर? वर्किंग नोट नंबर वन इसमें निकाला हमने वर्किंग नोट नंबर टू जिसमें हमने उसमें सबसे पहले आएगा सेल्स कंसिडरेशन। कितना है सेल्वेज, कितना दिया भाई? सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है, माइनस बुक वैल्यू निकाला होगा आपने One six three eight four zero, तो लॉस हो गया यार ये तो। कितना लॉस? एक लाख तीन हजार आठ सौ तीस। तो उस पर टैक्स सेविंग्स होगा, मैं टैक्स सेविंग्स लिख देता हूँ ताकि मुझे ना दिक्कत नहीं हो। थ्री, तो इसको हम वन ले लेंगे और इसको ले लेंगे टू। तो sir terminal value one plus two कर दूँ अभी, नाइन फाइव। ठीक है सर, हमारा वर्किंग ख़त्म हो गया। अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मेन क्वेश्चन। तो सबसे पहला काम क्या है? पे बैक पीरियड। चलो निकालते हैं, निकल गया। चलो मैं पे बैक पीरियड निकाल रहा हूँ। अ, सर हमको क्या लेना है? ये, ये वाला सी एफ ए टी है ना, और कितने साल में रिकवर होना चाहिए ये हमको डिसाइड करना है। है तो पाँच साल का, पाँच लाख रुपए की रिकवरी चाहिए हमको, ठीक है। पे बैक पीरियड यहाँ से ना बहुत सारी चीज़ें ना आप, आपको विश्वास नहीं होगा क्योंकि मैंने अभी बुक लिया नहीं है ना, पर इतना मैं बोल सकता हूँ कि जैसी बुक खोलोगे ना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। वाह, आपका आप मॉड्यूल भी खोलोगे तो अभी आज के बाद ही बढ़ जाएगा, यार ये तो बन गया, ये बन गया। उसके लिए मैं हूँ ना यार। इन कॉलम में काम हो जाए। पहला जाएगा ईयर, फिर आ जाएगा सी एफ ए टी, फिर आ जाएगा। सर इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा, पर क्या है इससे हमारी पूरी चा-, सारी चीज़ें कवर हो जाएगी। सी एफ ए टी पहले साल का कितना था? एटी टू फाइव हंड्रेड, तो रिकवरी हो गई eighty two five hundred. Second year में two two three five zero zero, तो टोटल कितना हो गया यार?
थ्री जीरो, हाँ प्रेजेंटेशन का नंबर है ना यार। Eighty two five hundred plus two two three five zero, अच्छा थ्री लाख सिक्स थाउजेंड। अच्छा आपको ऐसा लग रहा है कि सर आप बनाते रहो हम शॉर्टकट मारेंगे, <laughs> मेरे साथ में बनाना है, ठीक है। ठीक, थर्ड ईयर में यार सी एफ डी कितना आ रहा है? One nine two four five zero, one nine two five zero four nine five. Fourth year में three one nine eight six, fifth year में हाँ कुछ स, मैं सोच रहा हूँ कि सब लोग ध्यान देंगे ना तो मैं बात करूँ। अ, क्योंकि आपकी लॉटरी लग गई, आपको पाँचवें साल में जाना नहीं पड़ा। अगर पाँचवें साल में जाना पड़ता तो यहाँ कितना लिखते? पाँचवें साल में पैसा कितना आ रहा? ये भगवान क्या हो गए आपको, पाँचवें साल में पैसा कितना आ रहा? Two eight five two double eight plus nine double one five two, वहीं गड़बड़ होने करने वाले, क्योंकि ये भी तो पाँचवें साल में आ रहा है, इसको छोड़ मत देना। पर, पर इसमें गलती हो ही नहीं सकती थी क्योंकि चार के ऊपर ही आप खत्म कर दिया आपने। तो यहाँ कितना आ गया? Eight one eight three one zero. आगे जाने की हमको ज़रूरत है ही नहीं। तो हमारा पे बैक पीरियड आएगा, पे बैक पीरियड कम से कम कितना साल लगेगा? तीन साल। और एक साल में आ कितना रहा? Three one nine eight six zero. और हमें चाहिए कितना? पाँच लाख चाहिए था, उसमें से इतना आ चुका है four nine eight four five zero. तो सर हमें चाहिए वन फाइव फाइव जीरो। तो ईयर्स में बोलोगे फाइनली कितना आ रहा? Three point
Point zero zero four.
Three point zero zero four years.
अब आगे बढ़े और अब किस पे चले, डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड। उसमें करना क्या होता है, बस एक कॉलम बीच में और आ जाएगा। अच्छा इसी में बना दे क्या? <laughs> हाँ <laughs> चलो तो दूसरा लिखोगे डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड, टेन परसेंट हमारा फेवरेट। बात सही बोले, मैं नहीं बनाने वाला था इसमें, मुझे किसी ने सलाह दे दी सर इसी में चिपका दो ना, आपको क्या फर्क पड़ता है। ठीक है तो बात सही। पहला इसमें हमको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर भी लिखना पड़ेगा, कितने परसेंट के हिसाब से, दस परसेंट। पाँचवें साल का कैश फ्लो बोलोगे एक बार? वो नहीं बोल सकते, वो भी ऐड करना है, बस वही चीज मैं बोल रहा हूँ। थ्री होगी होगी होगी, हो सकती नहीं, पक्का होगी, पूरा कॉन्फिडेंस है, ठीक। हमसे गलती होगी, आप भूल जाओगे टर्मिनल वैल्यू, आपको ऐसा लगा टाइम पास के लिए निकाला, यहाँ जरूरत पड़ेगी उसकी। हालाँकि इसमें भी आप पाँचवें साल तक पहुंचोगे ही नहीं, किस्मत अच्छी। तो point nine zero nine, point eight two six, point six five one, point six three, point six two. तो हम एक साथ दो काम करते हैं, एक तो प्रेजेंट वैल्यू भी करते हैं और यार हम cumulative present value of cash inflow भी करते हैं। तो eighty two five hundred into point nine zero nine, round off करके बोला seven four nine nine two, decimal नहीं चाहिए मुझे ना, seven four nine two, one eight four six double one, two five nine six three, एक चौवालीस पाँच सौ तीस, फोर जीरो फोर वन थ्री।
दो सौ अठारह चार सौ छठ पाँच सौ। एक बात और ध्यान रखना कि हिंदी अच्छी नहीं है इन लोगों को। <laughs> मेरी बहुत अच्छी है।
बस ये भूल जाते
<laughs> जब फाइनल में चलोगे, फाइनल में जाओगे ना, तो एक आएगा डेरिवेटिव यूज करके शेयर मार्केट, उसमें ये चलता है उल्टा बदला सीधा बदला, ये सब हिंदी का बहुत ज़बरदस्त यूज है और यही यूज करना पड़ेगा, अंग्रेजी यूज नहीं कर सकते उसमें। हाँ जी, उल्टा बदला आएगा, सीधा बदला आएगा, सौदा काटना, ये सब शेयर मार्केट पूरा कंप्लीट। अभी तो फाइनल में पहुंचोगे तो बात होगी, मजा आएगा। <laughs> ठीक, मेरा टारगेट है कि आपको पहुंचा दूं, और पचास नंबर में क्या हो जाए। तो अब यहाँ से डबल यहाँ तक हो गया। चलो काम करते हैं डिस्काउंटिंग पे भाई। तीन साल तो लगेगा लगेगा यार, है ना। प्लस एक साल में इसको फोकस करेंगे ना, हाँ, two one eight four six four two आठ सौ सड़सठ, three point four three double eight years. अगर किसी प्रोजेक्ट का पे बैक पीरियड चार साल आया तो डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड चार से ज़्यादा आएगा कि चार से कम? अगर किसी प्रोजेक्ट में पे बैक पीरियड मान लो चार साल आया तो डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड चार से ज़्यादा आएगा कि चार से कम आएगा? ज़्यादा ही आएगा, क्योंकि यार पैसा रिकवर कर रहा है तो उसमें तो हमने प्रेजेंट वैल्यू नहीं लिया था, लेकिन अब तो प्रेजेंट वैल्यू लेने से तो यार ये और कम हो जाएगा, तो टाइम ज़्यादा लगेगा। ये हो गया हमारा डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड। आगे क्या करना है, एनपी डिवाइड वाले से करें कि टेबल बना के करें, आप पर डिपेंड करता है। डिवाइड वाले से करें, हाँ सर डिवाइड वाले से। फॉर्मूला तो प्रॉपर लिख लेते हैं ना sir. N P V is equal to P V C I minus P V C, ये फॉर्मूला याद हो जाएगा।
चलो जी, पहले साल कितना आ रहा पैसा? Eighty two five hundred divided by one point one zero power one. पर अगर फैक्टर दिया रहेगा तो फिर फैक्टर यूज करना पड़ेगा। दूसरे साल का two two five double zero divided by one point one zero power two, एक बयानबे चार सौ पचास divided by one point one zero power three plus तीन लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ divided by one point one zero power four and last three seven six four four zero, three seven six four two divided by one point one zero power five और माइनस कितना है? पाँच लाख। Three fifty six five one zero NPV. पूछा नहीं है कि एनपीवी, अ, प्रोजेक्ट करना है कि नहीं करना, पर आ-, आंसर क्या आएगा? करना है यार, एनपीवी पॉजिटिव। अभी क्या करें? पीआई उतना मुश्किल नहीं है, मालूम है जो टाइम लगना है वो पे बैक पीरियड एनपीवी तो ज़्यादा आसान लगा मुझे, कुछ करना ही नहीं। हाँ पीआई, हाँ प्रैक्टिस हो जाए।
देखना पड़ता है कैलकुलेटर।
<laughs> पीवीसीआई डिवाइडेड बाय पीवीसीओ, तो पाँच लाख plus three fifty six five one zero divided by पाँच लाख आया, तो वो उतना ही होगा। ये तो दिमाग चलाना हमको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन।
पीवीएससीआई कैसे आया? पीवीसीआई आया कैसे, है ना? वैसे तो मुझे ये वाला करना था टोटल, पर क्यों क्यों आपने एक्स्ट्रा काम कर दिया, आपने बताया नहीं, आपने सीधा ये बता दिया। अब मेरे पास ऑप्शन था नहीं, तो मैंने क्या किया यार, क्योंकि पाँच लाख माइनस होके आए तो इन दोनों को ही ऐड कर देते ना यार, तो यही आ जाएगा, तो मैंने वैसे कर। वैसे तो आपको पहले मुझे ये बताना था प्यार से, पहले लिखना था, पर चलो ठीक। जैसे पी आई, पी आई क्या बोलता है, वन पॉइंट सेवन वन का मतलब? नहीं नहीं नहीं, पर मीनिंग क्या है इस रेशियो, रेशियो ही तो है यार, रेशियो तो पढ़ना है, इस रेशियो का मतलब क्या है? वन तो जितना लगा रहे हो उससे वन पॉइंट सेवन वन टाइम्स ज्यादा कमा रहे हो।
पाँच लाख से
तो कितना मेथड हो गया? चार। अब पांचवा मेथड ये अकाउंटिंग वाले बीच में आ रहा है। बोलते क्या क्या टाइम पास कर रहे हो आप? वो बोलते हैं हम मानते नहीं आपका फाइनेंस। उनका कहना है कि भाई ऐसा है कि पैसा कितना लगा रहे हो? पाँच लाख। कमा कितना रहे हो पहले साल? बोले ये कमाई नहीं। कौन कहता है जिंदगी भर हम प्रॉफिट प्रॉफिट पढ़ते जा रहे हैं और आप बोल रहे हैं कि नहीं सी एफ ए टी। बोलते हैं हमारे, हमारे अकाउंटिंग में कोई सी एफ ए टी होता नहीं। नाम क्या है इस मेथड का? अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न। दूसरा नाम क्या है? एवरेज रेट ऑफ रिटर्न। बोलते पाँच लाख रुपया लगा के कमा कितना रहे हो परसेंटेज में बता दो, बात खत्म। और जब परसेंटेज ले रहा है तो आप C F A T V F A T नहीं लेना, सीधा सीधा अकाउंटिंग वाली बात करना। आप बात क्या करना? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ठीक है, तो बताओ पहले साल कितना परसेंटेज कमा रहे हो? सर लॉस हो रहा है। दूसरे साल का बता दो, परसेंटेज बता दो, कितना लगा रहे हो? पाँच लाख, कमा कितना रहे हो? One forty three five hundred. Percentage में बोलो, परसेंटेज निकालना आता है ना। One forty three five hundred divided by पाँच लाख इंटू हंड्रेड, twenty eight point seven percent. मैंने कहा भाई ऐसा है, पहले साल परसेंटेज में लॉस बता दिया, दूसरे साल का इतना। बोले ऐसे नहीं, एक बोलो ना एक। मैंने कहा एक कैसे बोलो, एवरेज मार लो बोलो। मतलब अकाउंटिंग में हद कर देते, एवरेज कर लो बोलते। एवरेज करना आता है, this plus this plus this plus this plus this divided by five, और एक परसेंटेज बता दो। तो इसी का नाम क्या है? एवरेज रेट ऑफ रिटर्न। ठीक है, आप हर साल का इंडिविजुअल अलग। काश ये कैलकुलेटर में भी ही करना, में ही करना होता तो मजा आ जाता, पेन चलाना पड़ेगा। ठीक है, तो चलो चलाते हैं फिर। तो sir accounting rate of return तो कुछ है ही नहीं है। हाँ सिंपल है। क्या आपने अपनी स्टेटमेंट में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाला है क्या?
नहीं, आपने
मैंने निकाला है तो ये लो मैं छुपा दिया। हाँ जी। <laughs> आपको तो निकालना ही पड़ेगा। अब यार अब तो सुनो ना यार, चलो हो गई गलती, अब उस गलती को सुधारे कैसे, सुनना ध्यान से। अगर सी एफ ए टी दिया है, प्लीज प्लीज प्लीज, ये हुआ है एग्जाम में, सी एफ ए टी दे दिया और हमको पैट निकालना है, क्या कर सकते हैं?
पर रिवर्स जाएँगे।
सी एफ ए टी दे दिया है और पैट निकालना है तो डेप्रिसिएशन क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। हाँ मतलब वही है, डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, याद है ना? हाँ बाकी मैंने तो भाई, मैंने, मैं थोड़ा सा समझदार, अच्छा मतलब कुछ बच्चे समझदार थे। अच्छा इट मीन्स, इट मीन्स ऐसी कौन कौन सी मेथड्स है जिसमें सी एफ ए टी का यूज होता है और ऐसी कौन सी मेथड है जिसमें पैट का यूज होता है? पैट का सिर्फ और सिर्फ अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न में यूज होता है, जिस मेथड को हम मानते ही नहीं है पर पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। ओके, तो हम बात करेंगे एवरेज ए आर आर का, लिखेंगे ए आर आर। ए आर आर क्या आपको कंसोलिडेशन है टॉपिक? गुडविल है? गुडविल, गुडविल नहीं है क्या? हाँ, गुडविल वैल्यूएशन। तो फॉर्मूला क्या बन गया है? Average profit after tax divided by कितना पैसा लगा रहे हो, इसको क्या बोलते हो आप? इनिशियल इन्वेस्टमेंट या कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट भी बोल सकते हो। मैं इनिशियल इन्वेस्टमेंट इंटू हंड्रेड। अच्छा, एक प्रोजेक्ट में ए आर आर आ रहा है फिफ्टीन परसेंट और एक प्रोजेक्ट में आ रहा है ट्वेंटी परसेंट, कौन सा प्रोजेक्ट करोगे? परसेंटेज रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, इसको मैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बोलता हूँ, हालाँकि उसमें ए बी आई टी वगैरह, पर सिंपल से मैं एक परसेंटेज, एक में पंद्रह परसेंट की कमाई हो रही है और दूसरे प्रोजेक्ट में ट्वेंटी परसेंट की कमाई हो रही है। प्लीज इसमें कुछ सिंपल सी बात है। पहले एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाला है क्या? अच्छा निकाल रहे थे, मैं डिस्टर्ब कर दी। चलो सबसे पहले एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाल, निकल गया क्या? क्या लेना है भाई हम लोगों को? ये सत्रह हजार पाँच सौ माइनस है, याद रखना है ना। बताओगे सत्रह हजार पाँच सौ पहला माइनस।
One four three five double zero, one twenty eight four fifty, two six eight six six zero, two four four three two one, divided by क्या करोगे? फाइव। इसमें टर्मिनल वैल्यू नहीं ले, सिर्फ नाम क्या है? प्रॉफिट। अकाउंटिंग वाले कहाँ मानते हैं टर्मिनल वैल्यू? अकाउंटिंग वाले सिर्फ प्रॉफिट से मतलब रखते हैं। बताओ कितना है? एक तिरपन चार सौ अट्ठासी, एवरेज करने के बाद ना फुल एंड फाइनल। तो ए आर आर कितना आ गया? One fifty three four double eight, कितना लगाकर? पाँच लाख into hundred, thirty point seven zero percent. आगे जब मैं क्वेश्चन स्टार्ट करूँगा ना तो मैं ये भी बताऊँगा कि कई कई बार institute A R R average investment पे भी कैलकुलेट करता है। हाँ, इन्वेस्टमेंट का भी एवरेज, इसलिए मैंने पहले पूछा था गुडविल पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, पर आप बच गए, आप पहले ही बोल देते पढ़ा ही नहीं, अब कर लो। <laughs> ठीक है, तो फिर मेरे पास शब्द ही नहीं रह जाता। अगर बोल देता पढ़ा हो तो फिर तो मैं कुछ और बात करता आपके साथ। हाँ, इसलिए तो मैं यही वाला यूज कर, ऐसा कुछ था यार।
कल भी पढ़े हैं
ये टू कहाँ से आया?
अपन एवरेज।
हाँ है ना, हाँ चलो, जब वहाँ मान लिया तो यहाँ भी मान लोगे, मुझे एक्सप्लेनेशन ज़्यादा देना नहीं पड़ेगा।
बस यही तो सुनना है, बाकी तो बात खत्म हो गई। ठीक, अभी तो ये है, अभी तो मैं यहीं खत्म करूँगा इस बात को। एवरेज इन्वेस्टमेंट टोटल हमारा कितना मेथड हो चुका है? पाँच। उन इन पाँच मेथड्स में जो जो चीज़ें लग रही है सब कुछ कर लिया हमने, सी एफ I T कर लिया, टर्मिनल वैल्यू पच कर लिया। अभी क्या बचा है? I R R. अब क्योंकि डेढ़ घंटे की क्लास हो चुकी है, सवाल यह है कि अब हम लोगों को ब्रेक चाहिए। हाँ, बिना ब्रेक के होगा नहीं, या फिर क्लास ओवर करनी है? चलने देते हैं ना, आप देख लो, आप संभाल पाओगे उसके बाद। ठीक है, तो ब्रेक है पंद्रह मिनट का कम से कम ब्रेक हो, उसके बाद जितना टाइम पढ़ सकते हैं पढ़ लेंगे, ठीक है ना। I R जो, जो है ना, I R R technical है, इसको भर समझ लो तो Capital Budgeting खत्म हो गया। ठीक है, लास्ट मेथड देखोगे I R R. I R R का फुल फॉर्म इंटरनल रेट। कंपाउंडिंग समझते हो? कभी भी ना बच्चे जो मुझसे पहले से पढ़ रहे हैं ना, वो हाँ बोलने से पहले थोड़ा सा डर जाते हैं कि हाँ बोले कि नहीं बोले। <laughs> तो अभी मैं पूछूँगा पक्का कंपाउंडिंग के I R R. ठीक है, मतलब रिवीजन चल रहा है। <laughs> सर ये लोग कौन है? इन्वेस्टर। इसको हम कैपिटल प्रोवाइडर बोल देंगे क्या? हाँ सर, कैपिटल जो प्रोवाइड, कैपिटल। सर इसमें डेट भी हो सकते हैं, इक्विटी भी हो सकती है, कैपिटल प्रोवाइडर्स। ठीक है, और सर ये हो गया प्रोजेक्ट, बिल्कुल सिंपल है, ऐसा कुछ है नहीं है। ये हो गया सर, हम लोग इनसे पैसा उठाएँगे और ये पैसा हम इसमें लगा देंगे प्रोजेक्ट में, यही काम हो रहा है। अब मैं ये कह रहा हूँ कि यार जब इनसे पैसा उठा रहा है तो जो पैसा हम लेते हैं हर साल कुछ ना कुछ देना होता है, उसको बोलते हैं हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल, इंटरेस्ट बोल दीजिए। पर हम कहते हैं यार इक्विटी भी हो सकता है, डेट भी हो सकता है, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जो कैपिटल आई उसका कॉस्ट क्या पड़ रहा है, बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जो कि आया है टेन परसेंट।
और हमारा ये मानना है कि अगर हम प्रोजेक्ट में लगाएँगे तो एक परसेंटेज में, अभी तक हम एनपीवी एनपीवी एक कोई परसेंटेज पता लग जाए और परसेंटेज पता लगा कि यार हम एआरआर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अकाउंटिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सीएफईटी को बेस लेके एक परसेंटेज निकाल रहा हूँ और वो परसेंटेज आ गया ट्वेल्व परसेंट। बताओ प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं? कितने परसेंट पे पैसा उठाया? दस। लगाया हर साल बारह परसेंट कमाएँगे। बताइए प्रोजेक्ट करना चाहिए? करना चाहिए। उसका नाम बोलो। I R R. खत्म। I R R बारह परसेंट। तो बताओ प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कब करे, रिजेक्ट कब करे? एक सेंटेंस बन सकता है कि if IRR is more than cost of capital project should be accepted. पर मैं कहता हूँ कि और एक प्रोजेक्ट है मान लो, और हमें डिसाइड करना दोनों में से एक, और इसका आईआरआर है फोर्टीन परसेंट पर एनम। अब आईआरआर शुड बी हायर, खत्म, बस इतना ही था। ठीक है, तो आईआरआर क्या है? आईआरआर कुछ नहीं है सर, हमने जो प्रोजेक्ट में पैसा लगाया है उससे कितने कितना रिटर्न कितना मिल रहा है। तो इसमें नाम ही है ना यार, रेट ऑफ रिटर्न, बस वही निकालना है। बस आपको डिसीजन मेन है। आप मैं बहुत सारा यहाँ पैराग्राफ लिखवा दो उसका मतलब नहीं, मतलब है कि यहीं से आप समझ जाओ कि क्या है कर। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट है डिसीजन। सर हम आप कुछ लिखवाओगे कि मैं कुछ नहीं लिखवा रहा हूँ, मैं आपको ऐसे ही बनाना पड़ेगा तब आपको याद रहेगा। सर इसका नाम हम प्रोजेक्ट ए लिख दे क्या? यस। और इसका नाम लिख देते हैं प्रोजेक्ट। हमें क्या कैलकुलेट करना है, ये परसेंटेज जो मैंने बताया है ना बेटे, यही कैलकुलेट करना है। और सर ये ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल ये दिया रहेगा, बस जब ये दिया रहेगा तो ये तो कैलकुलेट करके डिसीजन दे देंगे। तो डिसीजन का बताना सिंगल प्रोजेक्ट में अगर सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है और हमें डिसाइड करना है आईआरआर के बेसिस पे करे या नहीं करे, तो टीओसी, अच्छा आईआरआर लिख देते हैं, IRR is more than TOC, यही होता है ना। टेंथ में ना मेरा <laughs> मैथ्स में थर्टी थ्री नंबर था सौ में से। हाँ, तो क्या हुआ कि क्योंकि मेरा ख्वाब था इंजीनियर बनना, इलेवेंथ में साइंस में एडमिशन ले लिया था, पर क्लास से भगा दिया गया, बोले आप साइंस के लायक नहीं हो, तो मजबूरी में कॉमर्स लिया।
इलेवेंथ में फिर सप्लीमेंट्री आई कॉमर्स में, ठीक है सर। और उसके बाद बड़ी मुश्किल से ट्वेल्थ निकला और लोगों ने कहा कि सीए नहीं होता। मैं गया लोग, ऐसा नहीं मैं सीए लोगों के पास भी गया, यार सीए करना है क्या करूँ, बोलता भैया रिजल्ट देखो अपना। तो पास्ट में क्या हुआ है क्या नहीं हुआ वो मायने नहीं रखता। आगे बहुत सारे ऐसे रैंक होल्डर है ये इंटर के जिनका फाइनल में बहुत सारे अटेम्प्ट, बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका इंटर में दस अटेम्प्ट लग गया पर फाइनल में रैंक आ गया। तो इम्पोर्टेंट ये नहीं है कि यार आपका पास्ट क्या था, उस समय अभी क्या पढ़ रहा है वो इम्पोर्टेंट, अभी कितनी मेहनत, ठीक है। अभी जैसे भिलाई का मेरा एक स्टूडेंट फाइनल में रैंक आया है, रैंक ट्वेंटी आया है, तो उससे जब मैंने बात किया ना, चलो कभी इस अगर ऐसा मैं बा, बात करूँगा ना तो मेरा कोर्स ना अप्रैल खिंचा जाएगा, ठीक है। हाँ मैं बताऊंगा ना, बताऊंगा क्लास के अलावा दो घंटे के। ये तो बात समझ में आती है। अच्छा अगर यार म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है, मतलब दो प्रोजेक्ट है, तो आईआरआर शुड बी हायर। समस्या है कैलकुलेशन, एक बार कैलकुलेशन हुआ तो फिर तो कुछ बचा नहीं। चलो तो स्टार्ट करते कैलकुलेशन, धीरे करना, आराम से करना, इसमें बहुत ज़्यादा कैलकुलेटर का यूज हो। हम्म, तो अब सीखने जा रहे हैं कैलकुलेशन ऑफ आईआर। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं बैंक में एक लाख रुपए जमा करता हूँ, आंसर चाहिए था, बैंक में एक लाख रुपए टेन परसेंट के हिसाब से, दो साल बाद कितना पैसा? एक लाख रुपए जमा करता हूँ टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से, तो दो साल बाद कितना मिलेगा? वन लाख ट्वेंटी वन। कैसे निकल रहे हो? कंपाउंडिंग होगा ही, है ना? तो हम ये नहीं मानते कि हम बीच में दस हज़ार रुपये इंटरेस्ट निकाल लेंगे, वो रहेगा कंपाउंडिंग, आपको समझते हो। अब मैं दूसरे लैंग्वेज में बोलूँ, मैं बैंक में एक लाख रुपए जमा कर रहा हूँ आज, और दो साल बाद एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये मिल रहा है, तो बताओ हर साल कितना परसेंटेज कमा रहा हूँ? अभी तो टेन परसेंट,
टेन परसेंट।
यार आप ही का क्वेश्चन मैं आप ही से बोल दी। एक लाख रुपए आज लगा रहा हूँ, दो साल बाद कितना कमा रहा हूँ? एक इक्कीस मिलेगा।
एक इक्कीस।
तो ऑन एन एवरेज हर साल कितना परसेंट टेन परसेंट।
टेन परसेंट
इस टेन परसेंट का नाम बोलो, I R R खत्म।
I R
ठीक, तो चलो उस एग्जाम्पल से टेन परसेंट, क्योंकि ये आपको पता था, तो अब मैं ऐसी चीज लिखूं जो आपको पता ना हो और आप रेट बता दो तभी तो मजा है। हाँ, तो पहला एग्जाम्पल सर फॉर्मूला क्या? कोई फॉर्मूला नहीं है। आज पैसा लगा रहा हूं, उसको मैं present value of cash outflow बोल दूं क्या? हाँ, आज पैसा लगा रहा है सर, कैश आउटफ्लो बोलो ना सीधा सीधा। चलो कैश आउटफ्लो, आज पैसा जा रहा है सर, कहाँ पैसा लगा रहा हूँ मैं? किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूँ ऐसा बोलता हूँ, बैंक भी बोल सकते हो प्रोजेक्ट। सर आप कितना लगा रहे हो? दो लाख। और cash inflows after two years. Sir आपने बेसिक में पढ़ाया है क्या? पेज की आवाज़ से समझ में। Two five nine nine two zero nine two zero. तो बताइए I R R कितना? गलत आंसर आने पे सौ रुपये फाइन है। थर्टीन पॉइंट एट। नहीं, दोनों में अंतर है। आपका कुछ और आया ना? मुझे उम्मीद थी। कंफ्यूज हो गए। चलो देखते हैं। हाँ वही। अरे यार सुनो मेरी बात। आ, आज कितना पैसा लगा रहे हो? दो लाख। किस रेट से? यही तो नहीं मालूम, पर पावर टू किया होगा तभी कितना आया?
ठीक है, इसको कुछ सॉल्व कर सकते हैं कि किसी और तरीके से? सर इसको इधर डिवाइड कर दो ना यार, तो one plus R two five double nine two zero divided by क्या हो जाएगा, दो लाख। ये भी बात समझ में आती है। अब यार यहाँ से स्क्वायर ये हटाना पड़ेगा ना, तो इधर क्या करूँ, स्क्वायर रूट पक्का। तो ये डिवाइड करने पे कितना है यार, one point two nine nine six, और इसको क्या कर देते हैं, स्क्वायर रूट।
वन पॉइंट माइनस वन वही तो आए।
हाँ हाँ, फोर्टीन परसेंट मैंने कहाँ मना किया, मैंने गलत है ऐसा कहाँ बोला। तो ये आ गया one point one four, one minus करने के बाद कितना जाएगा, पॉइंट वन फोर, या फिर इसको क्या बोलेंगे, फोर्टीन परसेंट।
स्क्वायर भूल डर्टी पावर
डर्टी पावर, हाँ पावर डर्टी होना चाहिए उसका। हाँ।
ध्यान ही नहीं।
Minus one into power plus one
one into power फिर प्लस वन फिर
ऐसा कुछ।
is to is equals to into is equals to twelve
into equal twelve.
ये समझ में आया ना सबको? पर कुछ बच्चों को ये समझ में नहीं आता, तो और एक अल्टरनेटिव, ठीक है, ये मैथ्स इतना समझ में नहीं आता तो दूसरा भी अल्टरनेटिव है, वो भी लिख लो, काम आएगा। प्रैक्टिस करेंगे इसकी, धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे। दूसरा अल्टरनेटिव है दो लाख।
Two five nine two zero by one plus R power two. क्या ये बात एक ही है दोनों? इसका नाम बोलो। Present value of cash outflow. इसको बोलो कैश इनफ्लो। फ्यूचर वैल्यू तो ये है ना, उसको हमने डिवाइड किया, मतलब आपने क्या निकाल लिया, present value of cash inflow. तो एक इंपॉर्टेंट बात मैं एक इंपॉर्टेंट सेंटेंस लिखवाऊँगा कि आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे दोनों बराबर होते हैं। ये आता है मल्टीपल चॉइस को, ये तो आता ही। तो सर लिखे कि हाँ, वो पहले वो स्टेटमेंट लिखते हैं फिर बात करेंगे। आईआरआर इज अ रेट या डिस्काउंटिंग रेट बोलता हूँ चलेगा ना? Okay sir, discounting rate at which PVCI is equal to PVCO, या फिर एनपीवी किया जाए जीरो, या तो पीआई किया जाए वन, दोनों को इक्वेट करना है हमको। यहाँ तक दिक्कत नहीं। सर फोर्टीन कैसे निकालोगे ये बताओ, <laughs> ये सब कहानी नहीं चाहिए। एक बात बताओ, एनपीवी कैसे निकालते हैं यार,
PVCI minus PVCO.
है ना? सर सुनो ना सर, एनपीवी हम ऐसे नहीं, एनपीवी ऐसे निकालते हैं पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ। यहाँ तक ठीक है। ये क्या जीरो आना चाहिए? हाँ। क्या पीवीसीआई हमको मालूम है? कितना पीवीसीआई?
C I नहीं पता, ओ पता।
पीवीसीओ मालूम है कितना है? दो लाख। क्या पीवीसीआई नहीं पता है? पता तो है, two five double nine two zero, two five double nine two zero. इसको हम प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको अगर हम प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे और माइनस दो लाख करेंगे तो जीरो आ गया। और किस रेट का फैक्टर लेना पड़ेगा आपको? रेट कौन सा? फोर्टीन परसेंट। अगर मैं फोर्टीन परसेंट का सेकेंड ईयर का फैक्टर लिखूं और इसको मल्टीप्लाई करूं, माइनस दो लाख करूं तो आंसर क्या आ जाएगा? जीरो। एक बार फोर्टीन परसेंट का सेकेंड ईयर का फैक्टर बताओ, Into two five nine two two zero minus दो लाख, तो लगभग लगभग जीरो। तो आईआरआर कितना आ जाएगा? फोर्टीन परसेंट। ठीक, आईआरआर फोर्टीन परसेंट। आप सोच रहे हो क्या रहा है ये? ठीक है, ओके चलो अब समझो, हमारा टारगेट ये है कि हमको एनपीवी क्या लाना है? जीरो। डिस्काउंटिंग रेट ले लेते हैं, कौन सा ले? दस परसेंट। हमको नहीं मालूम फोर्टीन आंसर है, हमको तो इसको बोलते हैं ट्रायल एंड एरर मेथड। मतलब सर फोर्टीन ही लाना है, यस, पर हम किस रेट से डिस्काउंटिंग करें ताकि जीरो आ जाए, और भगवान से प्रार्थना करते जाएँगे सर दस से नहीं आया तो ज्यादा ले लेंगे। <laughs> तो चलो काम करें, पहला हम दस परसेंट डिस्काउंटिंग रेट लेते हैं और एनपीवी क्या निकालने की कोशिश करते हैं, जीरो आ जाए, ये प्रार्थना करते हैं भगवान से। ठीक है सर, सपोज पहला रेट, सर ये मेथड अगर नहीं करेंगे तो, तो Capital Budgeting छोड़ना पड़ेगा। तो डिस्काउंटिंग रेट सबसे पहले क्या ले लेते हैं, दस परसेंट, और सोचते हैं कि जीरो आ जाए, एनपीवी जीरो आ जाए। पहले कैसे पता करके देखते हैं ना यार। तो सर पहला कैश इनफ्लो कितना है, दो उनसठ नौ सौ बीस। सर फैक्टर ना लिख के हम one point one zero power two कर सकते हैं कि कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। और माइनस कितना करोगे, हे भगवान जीरो आ जाए। <laughs> ओहो, चौदह हजार आठ सौ दस। हम्म, हमको तो जीरो लाना है यार। अब रेट कौन सा ले, एनपीवी इससे ज्यादा चाहिए कि इससे कम चाहिए? कम चाहिए ना सर, तो रेट बढ़ाना पड़ेगा, ये कम करना पड़ेगा?
बढ़ाना पड़ेगा। चौदह परसेंट पता है ना अपन को।
रेट बढ़ाना पड़ेगा हाँ।
हाँ।
अरे तो अरे तो लॉजिक लगाओ ना बढ़ाना पड़ेगा।
एक
हाँ।
रेट क्या करना पड़ेगा?
बढ़ाना
बढ़ाना। और रेट बढ़ाने की भाई सीधी सी बात है ना सर, ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल ही है, जितना कॉस्ट ऑफ कैपिटल ज्यादा जाएगा एनपीवी गिरेगा ना यार, सिंपल सी बात है। तो अब रेट बढ़ाना पड़ेगा। मजा नहीं आया, कौन सा रेट ले? हमारा टारगेट है कि एनपीवी जीरो आए, अगर जीरो नहीं भी आए तो कम से कम नेगेटिव तो आ जाए। कौन सा रेट? पंद्रह। बारह लोगे पॉजिटिव आएगा तो नहीं चलेगा, ठीक है, तो कितना ले ले? पंद्रह। भगवान करे जीरो ना आए तो भी चलेगा, नेगेटिव तो आ जाए।
कितना ले लूँ? पंद्रह परसेंट। मुझे लगता है अब जीरो आ जाएगा, ऐसा लग रहा है। आपको एक्टिंग करना नहीं आता शायद, ऐसा लग रहा है। आप भी जानते हो सच आगे है कि एक्टिंग करना। आप भी जानते हो कि नहीं आने वाला ठीक
नाइन
नेगेटिव
थ्री फोर सिक्स
थ्री फोर सिक्स तो एक बात तो पक्की हो गई कि आईआरआर किसके बीच में दोनों के बीच में। पर कितना है? <laughs> अगला एग्जांपल में मैं बात करूँगा ना, अभी बहुत कॉन्फिडेंस से बात कर रहे हैं, अभी अगले एग्जांपल में बात होगा। चलो हिम्मत दिखाएँ। अब जो करेंगे वो करेंगे हम इंटरपोलेट। अच्छा सर, इंटरपोलेशन करेंगे सर, मतलब हाँ ये लीजिंग चैप्टर में, लीजिंग टॉपिक में सीखा होगा। लीजिंग फॉर्मूला याद है तो ठीक है, अगर हाँ कॉमन सेंस लेके अच्छा फॉर्मूले से कर सकते हो, कॉमन सेंस से भी कर सकते हो।
बस नहीं फॉर्मूले से किए।
अब देखो मैं कैसे कर रहा हूँ भाई, कॉमन सेंस लगाएगा। दस परसेंट जब हमने लिया था तो बताओ एनपीवी कितना आया था? एक बार इसको समझ लो, ये अच्छा है। चौदह हजार आठ सौ दस। फिर हमने कहा यार मजा नहीं आया था तो हमने कितना परसेंट लिया सर? पंद्रह परसेंट लिया। तो एनपीवी कितना आ गया? थ्री फोर सिक्स। यार हमको ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, हमको क्या चाहिए? हमें चाहिए जीरो, हमें तो जीरो चाहिए। पर यार जैसे ही हम रेट बढ़ाते हैं कितने परसेंट से, तो यार एनपीवी में चेंज हो जाता है। पहले था चौदह हजार, अब हो गया है जीरो से भी इधर चला गया। सोचो कितना चेंज हुआ है, आराम से सोचो बेटे, कॉन्सेप्ट के साथ। पहले था पॉजिटिव, वो चौदह हजार तो खत्म हुआ ही हुआ, साथ में माइनस में पहुँच चुके हो आप, कितना चेंज हुआ है। हाँ मैं ये कह रहा हूँ दोनों प्लस होगा।
एटीन टू
One eight two seven three, one eight two seven three. नहीं पहुँच पहुँच रहा हूँ मैं, धीरे से पहुँच रहा हूँ सर। इसका मतलब है कि जब हम पाँच परसेंट बढ़ाते हैं तो एनपीवी डाउन हो जाता है, और एनपीवी गिर के क्या हो जाता है? नेगेटिव हो जाता है। इतना चेंज मुझे इतना थोड़ी नहीं करना है, मुझे यहाँ से यहाँ नहीं पहुँचना, मुझे यहाँ से यहाँ पर पहुँचना। मुझे चेंज कितना करना है? One four eight one zero. Upper value, higher value, lower value, higher factor, जो करना आप कर सकते हो। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो मैं फॉर्मूले पे नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। अब थोड़ा सा सोचो, क्या दस परसेंट लगेगा ही लगेगा? यस। और मैंने आपको बोला था, याद करो पे बैक पीरियड में यहाँ ईयर लिखते थे तो ऊपर भी ईयर लिखते थे, तो यहाँ परसेंटेज है तो ये वाला परसेंटेज में मैं यहाँ लिख देता हूँ, मतलब परसेंटेज नहीं भी लगाओगे तो चल जाएगा कि यस। अब पाँच के बराबर कितना है? टू सेवन थ्री और इंटू वो वाला वन फोर एट वन जीरो, बस खत्म, दैट्स इट। फोर्टीन के आसपास आएगा, plus ten fourteen point zero five percent. Accurate कौन सा? एक्यूरेट फोर्टीन फोर्टीन वो वाला था, पर ये सीखना पड़ेगा, ठीक है। फॉर्मूला अगर याद है तो वैसे भी कर सकते हो, पर मैं करवाऊंगा ऐसे तो मैं सलाह दूंगा कि आप ऐसे ही करते रहो मेरे साथ। इसके बाद कौन सी क्लास है? दो बजे ना। फाइनली कौन सा वाला ज़्यादा पसंद आया? ये वाला, इससे पहले वाला, इस, मतलब एक तो ये वाला हो गया, ठीक है, जिसमें interpolation, trial and error method, और एक ये वाला तरीका हो गया, ये वाला ज़्यादा अच्छा है, पर ये हर जगह साथ नहीं देगा, ठीक है, हर जगह साथ नहीं देगा ये आपको। सर ये पता नहीं, धोखा नहीं देगा, गलत बात है, धोखा नहीं देगा, ये सोच ही नहीं पाओगे यार ये लग लगेगा करके। सर और एक एग्जांपल करते हैं, आपके पास ऑप्शन है, आप इससे भी कर सकते हो और आप इससे भी कर सकते हो। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, जो पहले आंसर देगा उसको दो नंबर मिलेगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं है, डिस्क्रिप्टिव है, तो मैं कॉपी चेक करूंगा कि कैसे बनाया करके, ठीक। तो मुझे ओवरऑल कोई नहीं बताएगा, मुझे कॉपी दिखाएगा, कॉपी। हाँ एग्जाम्पल कैसा close eighty thousand cash inflows at the end of fourth year. हमने बैंक में जमा किया है अस्सी हज़ार और फोर्थ ईयर के एंड में हमको मिल रहा है।
कोई इधर नहीं देखेगा, नहीं तो क्या मतलब फिर। और ये आ गया one double four eight five one. तो आप बता रहे हो I R R question mark, जिससे करना है कर सकते हो, नहीं मालूम ना यार। <laughs> कर किया ना, अस्सी हजार है ना, one plus R to the power four, eight five one, यही हुआ, चल जाएगा। ठीक, डिवाइड करने से कितना आएगा बताओगे? चल जाएगा। और यहाँ क्या लिख दूँ, वन प्लस आर, अब ये फोर हटाना है तो यहाँ वन बाई फोर की स्क्वायर कैसे करना है, रूट करना, रूट लगा सकते हैं क्या? कितने बार? तो ऐसे दो बार करते हैं,
नहीं।
टू कि फोर?
फोर।
टू लिखेंगे ना, दो बार स्क्वायर रूट करेंगे।
लिखेंगे रूट डाल दिए ना सर, एक टू का तो डाल दिए।
पक्का?
हाँ।
<laughs> मैं सोच रहा था कि मेरा ही मैथ्स खराब है, ठीक है। <laughs> यार टू आएगा, अगर यहाँ थ्री होता तो
टू टू थर्टी पावर कर
वन
मतलब फिर ये नहीं लगता कभी। अच्छा कभी कभी ऐसा ऐसा लिखा रहता है, इसका मतलब,
क्यूब थ्री
थ्री।
मतलब है ना, यहाँ थ्री था तो थ्री को उठाकर यहाँ लिखा, मतलब यहाँ सिक्स रहता है तो इसको उठा के यहाँ थ्री लिखते
टू आएगा।
टू नहीं आता है सर, फोर आएगा उधर
हैं,
अरे आएगा भाई,
पे, फोर आएगा,
यहाँ फोर आएगा या टू आएगा।
फोर आएगा, फोर।
टू आएगा, टू आएगा,
बहुत ये देखो गूगल में सर्च कर रहा है कि है क्या।
टू आएगा।
सर फोर।
तो चलो राज को राज ही रहने देते हैं, ठीक,
नहीं सर।
फोर ही आएगा, फोर ही आएगा।
क्या फायदा? हम तो
पर ना मैं ये झगड़ता नहीं हूँ, मैं यहाँ पावर वन बाई फोर कर देता हूँ, फिर टेंशन ही खत्म ना यार। और इसको फिर दो बार स्क्वायर रूट कर देंगे, एक दो, तो फिर हमारा आंसर आ गया फिफ्टीन पॉइंट नाइन। हालाँकि यहाँ फोर लिखा जाता है, मतलब सिक्सटीन परसेंट ले लूँ, ठीक है। नहीं ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल फाइनल हो गए कि यहाँ फोर ही लिख रहे हैं। आप घर में अपने छोटे भाई बहनों के किसी से भी पूछोगे ना।
छोटी है हम सर।
अच्छा छोटी है तो आपके लेवल का है भी नहीं है, थर्ड क्लास फोर्थ क्लास में पढ़ा तो। अब एक एग्जांपल और करते हैं, ठीक है। यस सर। और इसके बाद सर और क्लास नहीं, अभी ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं, अभी एक ही एग्जांपल करवाऊंगा, क्योंकि फिर अब जाएंगे तो फिर लंबा एक डेढ़ घंटा लगेगा हमसे कम, तो नहीं टूटना चाहिए। तो आज का होमवर्क क्या रहा, ये पता करना कि फोर आएगा कि टू आएगा, ठीक।
वीडियो में देख।
हाँ ये
रीजन।
देखोगे अगला एग्जाम्पल। प्रॉब्लम क्या है मालूम है यार, जैसे जब मैं पढ़ा तो लॉग एंटी लॉग, अब जब पढ़ लिया मुझे पता नहीं लॉग एंटी लॉग तो पढ़ लिया, पता नहीं किसी भूल गए। जब फाइनल में आया तो मैं पता लगाया कि यार ये लॉग एंटी लॉग है क्या, तो साइंस वालों से भी पूछा मतलब करना क्या है, टेबल देखो लिखो। मैंने कहा यार ये क्या लॉजिक है, और फिर पता लगा कि यार लॉग एंटी लॉग है क्या, और पता लगा वो तो कैलकुलेटर में हो जाता है, हम तो बड़ी बड़ी टेबल देख रहे थे। तो आपको विश्वास नहीं होगा, बहुत सारी चीज़ें हमको ऐसा लगता है कि टेबल लगता है, लेकिन टेबल नहीं, हम सिर्फ कैलकुलेटर से काम कर लेते हैं। अभी आपने भी लॉग पढ़ा होगा, एंटी लॉग पढ़ा होगा, लेकिन उसका टेबल शायद देखते रहे होगे आप, लेकिन कुछ यूज ही नहीं, और इतना ज़बरदस्त यूज है हमारे इसमें फाइनेंस में, मजा आ जाएगा।
हाँ।
और भी बहुत सारी कोरिलेशन, डेविएशन, कोवेरियंस, हाँ, लेकिन यकीन मानो जब पढ़ोगे तो आपको लगे यार ये यूज है कि इसका इतना मजा आता, पूरा शेयर मार्केट है, पूरा शेयर मार्केट। चलो जी एग्जाम्पल कर लेते, लास्ट एग्जाम्पल आज की क्लास का। मुझे पूरी उम्मीद है कि सबका आंसर सही होगा। कैश आउटफ्लोस, इसमें मैं आपको दो मिनट का टाइम दूंगा, अगर पहले आंसर आज दे दिया आपने तो सौ रुपये फाइन। कैश आउट, कैश आउटफ्लो चालक, cash inflow after five years.
सिर्फ आंसर मुझे मालूम है, ठीक। सिक्स एट नाइन, आपको क्या निकालना है? आईआरआर। अभी पूरा लिखने वाला हूँ, पूरा लिखने वाला हूँ, ठीक है। और कौन से मेथड से लगा सकते हो? आपके पास दो तरीके हैं, या तो वो पावर वाला भी कर सकते हो या इंटरपोलेशन वाला भी कर सकते हो। कौन सा वाला करोगे? हाँ गुड है ना यार, इतने में कहाँ, अभी तो लिख रहा हूँ मैं पूरा। सिक्स एट नाइन, बस कैलकुलेटर उठाकर बैठे हो आप, जैसे मैंने लिखा आपने लिखा। P four eleven point five. अब आगे भी चीटिंग हो सकती है, और देख लेते।
ये देखो मैं सर लिखी हूँ।
इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट एक आंसर आ गया है मेरे पास। आपका भी इलेवन पॉइंट फाइव। आप तो तीन बार से डर्टी पावर ट्राई किया, इस बार लग गया। <laughs> एक बार तो सही बैठा।
ठीक है, पावर कर रहे हो क्या सवाल कर रहे हो? नहीं सर छोड़ो, उस पर क्या मतलब बहस होगी तो कोई हमको करना नहीं है। वन बाय फाइव। देखो कैसे सॉल्व करते थे, याद है आपको?
हाँ।
Six eight nine three four one divided by चार लाख। तो सर ये आ गया था one point seven two three three power one by five. ठीक है, अब इसके बाद हम क्या करते थे याद है? One point seven two three three root कितने बार? बारह बार, फिर minus one into power plus one और इंटू इक्वल टू बारह बार। ये फाइनल में बहुत ज़्यादा काम है, यहाँ भी काम आएगा, ये फाइनल में तो बहुत ज़्यादा। ये याद है, मैं शायद आपने फाइनल की क्लास देखा था हाँ उसमें। ठीक है, फाइनल आंसर कितना आ रहा है? सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। यही, यही था <laughs> मेरे ख्याल से सारी। अब आईआरआर इसके आगे च, कल, कल ख़त्म हो जाएगा। ये जो चल रहा है ना हमारा कैसा, कल काली सारी मेथड ख़त्म होगी। अब सुनो, कल से शायद बुक्स वुक्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, पर कल तो नहीं, क्योंकि कल मुझे थोड़ा सा और उसमें इक्विवेलेंट वगैरह कुछ समझाना है। पर कल के बाद बुक्स के कम से कम हम नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन कर आपके ए एफ एम मॉडल, यही सब कुछ है। बहुत ज़्यादा टेंशन मत लो कि यार Capital Budgeting में क्या है, कुछ स्पेशल नहीं। अ, मैं आपसे ये बोल रहा था कि आपको जो भी मैंने पढ़ाया है उसका एक बार रिवीजन कर ले, क्योंकि ये चीज़ें याद नहीं रहती। जैसे पीआई का फॉर्मूला था PVCO,
P V C P P V C I upon P V C O.
P V C I minus C O. P V C I upon
हाँ हाँ। P I upon हाँ अपॉन पीवीसीओ।
PVCI है ना, हाँ ठीक है। अ, और आईआरआर ऐसा नहीं है, ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। अगर कहूँ कि आईआरआर सिर्फ आईआरआर नहीं, इसमें modified IRR, multiple multiple IRR डला हुआ है आपके यहाँ। जब मैं एएफएम का मॉड्यूल देखा आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसमें मॉडिफाइड आईआरआर भी डाल दिया। पहले नहीं था, पहले फाइनल में पढ़ाया जाता था।
तो सिलेबस को बिल्कुल बारीकियों से देखना, मतलब ऐसा चेंज किया है कि आपको पता ही नहीं लगने देगा कि मैंने चेंज कर दिया इंस्टीट्यूट, अंदर घुस के चेंज किया एक चीज़, तो वो चीज़ें आपको देखना पड़ेगा। कल मैं मॉड्यूल उठाकर देखा था तो मुझे वो समझ में आया कि मॉडिफाइड आईआरआर डाला है उन्होंने, पर ठीक है, सिंपल है वो भी। कल से डिस्कस करेंगे और कल से हम तैयार हो चुके होंगे Capital Budgeting के क्वेश्चन बना। अभी तक, अभी तक हमको पेपर का पैटर्न नहीं मालूम, लेकिन अभी तक पहले क्वेश्चन कैसे आते थे, दस दस नंबर के और पाँच पाँच नंबर के चार आते थे, ऐसा कुछ होता था यार। इसका मतलब यार Capital Budgeting का तो दस नंबर का क्वेश्चन बनता ही बनता है, बड़े क्वेश्चंस होते हैं और जितना प्रैक्टिस हमने किया सफिशिएंट है। अब क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करेंगे। आईआरआर कल ख़त्म करेंगे, शुरू का एक घंटा आईआरआर पूरा, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं ओवर करेंगे, कल बात करेंगे बाकी सारी चीज़ें।